30 साल बाद 17 जनवरी 2023 से शनि का होगा जन्म, शनि उदय प्रारंभ। 30 साल के बाद शनि का हुआ एक बार फिर से जन्म। शनिदेव उस ऊर्जा के साथ, उस शक्ति के साथ, उस आत्म बल के साथ, अपनी पूरी ताकत जोश के साथ में आपको फल देने के लिए पूर्ण रूप से कमर कस चुके हैं, तैयार हो चुके हैं। उनका उदय हो गया है और ये उदय तीस वर्ष के बाद इसलिए मैं शब्द प्रयोग कर रहा हूँ क्योंकि ये उस घर में आ रहे हैं शनिदेव जिस घर में इनको काफ़ी ज़्यादा साहस ऊर्जा प्राप्त होता है, बल प्राप्त होता है। कुंभ राशि का हमारे इस मानव जीवन में बहुत बड़ा महत्व है क्योंकि यह राशि स्वयं न्यायपूर्ति शनि के द्वारा चलती है। कुंभ राशि वो राशि है जिसमें आते ही शनिदेव प्रेम का भाव जागृत कर देते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये शनि की मूल त्रिकोण राशि होती है और सबसे प्रिय राशि होती है शनिदेव की। और जब भी कोई ग्रह अपनी मूल त्रिकोण राशि में रहता है तो स्वाभाविक रूप से वो अपना अच्छा फल प्रदान करता है, क्योंकि वहाँ पर वो बहुत ही ताकतवर हो जाता है, उसे आत्मबल मिलता है, साहस ऊर्जा मिलती है। तो यहाँ पर आपके लिए बहुत ही शुभ समाचार पत्रिका में बनते हुए नजर आ रहे हैं। जितने भी जातक मुझे सुन रहे हैं, कुंभ राशि के सुन रहे हैं, आपसे विशेष रूप से कहना चाहूँगा कि वीडियो को पूरा सुन लेना, क्योंकि आप आप ऐसी जानकारी मिस करने वाले हो। अगर आपने नहीं सुना तो आपको बहुत दिक्कत हो सकती है। सबसे पहले समझिए, वो जो वर्ष के यानी कि अट्ठाईसवें वर्ष में आयु में है, जिनकी आयु 28 वर्ष की है, या फिर 33 वर्ष में जो जातक चल रहे हैं, छत्तीसवें वर्ष में जो जातक चल रहे हैं, अड़तीसवें वर्ष में या फिर बयालीस वर्ष में हैं, या फिर आपके 48 वर्ष आयु है, आपके लिए विशेष रूप से यह फल महत्वपूर्ण होगा। इस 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 आयु सीमा पर अगर आप हैं, यानी जो हमने आयु सीमा वर्ष बताए हैं, अगर आप इस इस आयु सीमा में हैं तो यह समझ लीजिए कि शनि आपके बारे यानी कि वारे न्यारे कर देंगे, शनि आपकी किस्मत को चमका देंगे। बिल्कुल एकदम किसी प्रकार का कोई भी दो मत नहीं है। मैं जो भी बोलता हूँ बहुत सोच समझकर बोलता हूँ, ऐसे नहीं बोलता हूँ। कुंडली की बड़ी बारीकी से निरीक्षण करके, ग्रहों का निरीक्षण करके फिर मैं भविष्यवाणी करता हूँ। अगर आपकी राशि कुंभ राशि है और शनि बैठे हैं तो आपके लिए सस यानी कि एक सस नामक महापुरुष राजयोग बना हुआ है, क्योंकि यह सस नामक राजयोग पंच महापुरुष राजयोग में से एक होता है। अगर आपकी जन्म पत्रिका में शनि की महादशा चल रही है तो अब आपके लिए आगे आने वाला समय बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि आपके लिए शनि का प्रभाव चालू हो जाएगा। और ये 17 जनवरी 2023 से शनिदेव आपके वारे न्यारे कर देंगे।
कुंभ राशि अगर आपकी राशि है तो या फिर आपके लग्न भी हो सकती है, अगर लग्न लग्न भी है, राशि भी है तो यहाँ पर से आपको शश नामक राजयोग बनाएँगे। बहुत ही बेहतर राजयोग बनाकर आपको बेहतर परिणाम देंगे। किसी भी क्षेत्र में हैं आप आप केमिकल से संबंधित हैं, इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित हैं, कृषि कार्य से संबंधित कार्य करते हैं, भूमि से संबंधित काम करते हैं, राजनीतिक से काम करते हैं, नौकरी करते हैं, व्यापार करते हैं, शनिदेव आपके वारे न्यारे कर देंगे। क्योंकि 17 जनवरी से शनि का होगा जन्म, यानी कि शनि का उदय होगा। हमने इसलिए ये शब्द प्रयोग किया क्योंकि 17 जनवरी से ये राशि परिवर्तन करेंगे और कुंभ राशि में आएँगे। हालाँकि यहाँ पर बहुत सारी राशियों को विशेष रूप से फल देंगे। हम आगे आपको वीडियो के लास्ट में बताएँगे कौन-कौन सी राशियाँ हैं, यानी कि सभी राशियों के बारे में बताएँगे। लेकिन बता दें कि मूल रूप से कुंभ राशि में जब ये आएँगे तो कुंभ राशि की किस्मत के वारे न्यारे कर देंगे, किस्मत को चमका देंगे शनिदेव। शनिदेव इसमें आपके व्यापार, करियर महत्वपूर्ण सफलता देंगे, हर क्षेत्र में आपको लाभ होगा। राजनीतिक क्षेत्र में अगर जुड़े हुए हैं तो यहाँ पर आपको बड़े पद मिल सकते हैं, मान सम्मान मिल सकता है और कुछ ऐसे कार्य पूरे हो सकते हैं जो काफ़ी दिनों से अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उनमें विशेष लाभ होगा। समाज में मान सम्मान, प्रतिष्ठा, नौकरी में आपको बेहतर स्थिति देखने को मिलेगी। पूर्ण रूप से कई महत्वपूर्ण यानी कि लाभ देखने को मिलेंगे, अच्छे अवसर देखने को मिलेंगे। जो जातक अभी तक यानी कार्य क्षेत्र से दूर थे या फिर किसी प्रकार की कोई समस्याएँ थी, निश्चित तौर पे आपको लाभ होगा और पूर्ण रूप से आपको विशेष रूप से अच्छा फल भी मिलने लगेंगे। तो कार्य में प्रसिद्धि प्राप्त होगी, नए धन लाभ के योग बनेंगे, अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे, लगातार आय बढ़ सकती है। कार्य में विशेष रूप से अच्छे परिणाम भी देखने को मिलेंगे। जो अभी तक काम आपके रुके हुए थे या पेंडिंग थे उन्हें विशेष लाभ होगा। विदेश की यात्राएँ कर सकते हैं, वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा। विवाह में देरी हो रही थी, जिन जातकों के विवाह में देरी, वो देरी अब नहीं होगी। करियर संवर जाएगा, करियर में महत्वपूर्ण यानी सफलता शनिदेव के द्वारा आपको मिलने वाली है और अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे, यानी कि इसमें आपकी उन्नति जबरदस्त रहेगी, महत्वपूर्ण लाभ मिलेंगे, अच्छे लाभ योग बनेंगे। कई ऐसे कार्य जो अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे। तो कुंभ राशि के जातकों की किस्मत बहुत ज़्यादा चमकने वाली है क्योंकि शनिदेव 30 साल के बाद आ रहे हैं और इनकी किस्मत को चमका रहे हैं। इसके अलावा भी और राशियाँ हैं जिनकी किस्मत को वारे न्यारे करेंगे, क्योंकि कई राशियों पर यानी कि राजयोग बन रहा है, खासकर चार में शश नामक राजयोग बना रहे हैं शनिदेव। इसमें जैसे कि मेष राशि की अगर बात करें तो मेष राशि के जातकों के लिए धन लाभ के योग बनेंगे, विशेष रूप से पदोन्नत मान सम्मान प्रतिष्ठा प्राप्त होगी, कई कार्य क्षेत्रों से लाभ होगा, अधूरे कार्य पूरे होंगे। वहीं वृषभ राशि के जातकों के लिए भी शश नामक राजयोग बना रहे हैं। शश नामक राजयोग यानी शनिदेव वृषभ राशि के जातकों के लिए बना रहे हैं, इसलिए आपके वारे न्यारे होंगे और अब आपकी किस्मत चमकेगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा।
साथ ही रुके हुए तमाम कार्य होंगे, कार्य पूरे होंगे। बात करें यहाँ पर मिथुन राशि की तो मिथुन राशि को आपके लिए भी शनिदेव की कृपा बरसेगी। भाग्य उदय होगा, भाग्य में वृद्धि होगी, क्योंकि भाग्य भाव पे यहाँ पर शनिदेव भाग्य को बलबू बलवान और मजबूत बना रहे हैं। कर्क राशि के जातकों, आपके लिए भी शनिदेव की कृपा बरसेगी, महत्वपूर्ण सफलताएं प्राप्त होंगी, अच्छे कारोबार से लाभ होगा, जो कार्य अभी तक अधूरे थे, पेंडिंग थे, उनमें विशेष लाभ होगा, तो महत्वपूर्ण सफलता मिलेगी, चारों दिशाओं से लाभ होगा। सिंह राशि के आपके लिए भी शनिदेव की कृपा बरसेगी, नौकरी में आपको लाभ होगा, शत्रुओं से थोड़ी सावधानी जरूर बरतें, लेकिन विशेष रूप से आपकी स्थिति अच्छी रहेगी, पार्टनर में खासकर या फिर आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। कन्या राशि को आपके लिए भी शनिदेव यहाँ पर कई क्षेत्रों से लाभ देंगे, नौकरी से संबंधित या फिर कई ऐसे कार्य हैं जो अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे। और तुला राशि को आपके लिए तो दिल खोल कर, यानी कि चूँकि यहाँ पर शश नामक राजयोग भी बना रहे हैं तो अच्छे लाभ मिलेंगे। परिणाम स्वरूप कहा जाए तो नौकरी है, व्यापार है, उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी, मान सम्मान राजनीतिक क्षेत्रों से जुड़े हुए तो लाभ होगा। वृश्चिक राशि के जातकों आपके लिए भी बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा, पराक्रम में वृद्धि होगी, धैर्य से काम लेंगे, जमीन प्रॉपर्टी से लाभ हो सकता है। बात करें यहाँ पर धनुराशि की तो आपके लिए भी अच्छा रहेगा, पराक्रम और धन की स्थिति मजबूत रहेगी, धैर्य से काम लेंगे, साहस बल से काम लेंगे तो अच्छे परिणाम होंगे। मकर राशि को आपके लिए तो दिल खोल कर देंगे, इस समय आपकी स्थिति बहुत ज़बरदस्त रहेगी, कार्य क्षेत्र में लाभ होगा, ज़बरदस्त लाभ होगा, अधूरे कार्य पूरे होंगे। कुंभ राशि की तो जैसे हमने बता ही चुके हैं कि इन्हें हर क्षेत्र में लाभ होगा, जो भी काम करेंगे, जो भी छुएंगे, जिस काम को छुएंगे, मानो इनका भाग्य उदय हो चुका। मीन राशि के जातकों आपकी, आपके लिए भी अच्छे परिणाम रहेंगे, खासकर इसमें आप विदेशों की यात्रा कर सकते हैं, विदेश जाने के लिए भी तैयार हो सकते हैं, विदेश के लिए अप्लाई कर सकते हैं, विदेश से आपको कोई बड़ी खुशखबरी मिलेगी। तो कहने का मतलब है कि सभी राशियों पर कुछ न कुछ बेहतर परिणाम शनिदेव देंगे, क्योंकि ये तीस साल के बाद, तीस साल के बाद शनिदेव का उदय यानी कि शनिदेव का जन्म कहा जाए तो राशि परिवर्तन कर रहे हैं और ये कुंभ राशि में, तो इसमें ये बेहतर से बेहतर परिणाम इन राशियों को देंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं ये खास जानकारी आपको पसंद आई होगी और अगर आप शनिदेव के सच्चे भक्त हैं, मानते हैं शनिदेव को, प्रेम करते हैं, तो आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के बीच, मित्रों के बीच, आप सभी जगह पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि समय पर सभी लोगों को जानकारी मिल जाए। और एक लाइक तो बनता है, कमेंट में लिखेगा जय शनिदेव और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा। जय शनिदेव।